तो हेलो गाइस कैसा आप सभी लोग स्वागते कोर निव गैम प्लै में और आज हम दुबारा से खेलने जा रहे हैं लाश्ट रूल सर्वाइवल तो गाइस अभी मैंने सिरिंज की रेसिपी निकालने को लगा दिये क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था यार कि अपने पास मैं जब रेट टाइम शुरू होगा ना लाश्ट का तब तक सिरिंज खतम हो जाएगी हाला कि हम लोगों ने रूम अच्छे का से किये हैं सिरिंज भी काफी ज़्यादा थी लेकिन हमारे टीम मैट ने पूरी की पूरी सिरिंज खतम कर दी और जो नए टीम मैट लिये ना गाइ मतलब जब जरूरत पड़ती तब लेते थे वो लेकिन पर उसके बाद कुछ टीम मैट तो ऐसे आ गए जो घर में बेठे बेठे भी सिरिंज लगा रहे थे तो इसलिए पूरी मुझे खतम होती हुए अब थोड़ी वह तरे गई अपने पास में तो इसलिए मैं रेसिप नि करता हूं ताकि हमें और कंपोनेंट्स मिल जाए फिर उसके बाद में हम लोग वह सामान डिस करेंगे और फिर फार्मिंग करने को लग जाएंगे वैसे अभी मैं यह सोच रहा हूं कि रात को फार्मिंग करेंगे और बाकी दिन-दिन के टाइम में हम लोग थोड़े बहुत निकाल लेते हैं अगर आर्मर की रेशिपी अपने पास में होगी तो एंड टाइम पर ज़रुवत पढ़ी तो हम लोग आर्मर बना सकते नहीं तो यहसे क्या है कि जो आर्मर अपने पास में रखी हुई है वैसे तो दो क्लोसेट लग बग फूल है इस्टिल आर्मर से कोई कमी नहीं है लेकिन फिर भी मान लो ये खतम हो जाए कोई बेस पे हमारी बार-बार में रेड फेलो तो फिर उसके बाद चक्कर पड़ सकता है यार फिर उसके बाद मेरे टीम मेड बोलेंगे कि या तुम्हार पास इतनी आर्मर ती इस्टिल की तुमने रेसिपी क्यों नहीं निकाली तो इसलिए मैं वक्त से पहले इस्टिल आर्मर की पूरी की रेसिपी निकाल लिया हूं गाईस ठीक है मैंने वैसे दिखाया कुछी पार्ट आपको लेकिन मैंने रेसिपी पूरी आर्मर की निकाली है अब मैं आ चुका हूँ एरपोर्ट पे गाईस रूम करने के लिए अब यहां पर देखो हमें एक तो यह मिल जाएगी क्या बोलते है केनन यह राइफल एक फायदा यह भी है बाकी कंपोनेंट्स मिल रहे हैं उनको डिस करेंगे तो थोड़ी और इस्टिल अपने पास में बढ़ जाएगी क्योंकि आगे देखो हम लोग रूम करेंगे नहीं तो इसलिए मेंटिनेंस इस्टिल का चलाने के लिए हमें इस्टिल तो ज्यादा चाहिए होगी ना मैंने यह बाद गाइस वैसे अपने टीममेट को भी बोली जैसे कि राज भाई डॉन इनको भी कि मतलब हमें अपना बैस थोड़ा इस्टिल से जादा अप्ग्रेड करना पड़ेगा अगर हमें अपना बैस बचाना है तो तो फिर उसके बाद इस्टिल अपने पास में कम पड़ेगी अप्ग्रेड तो हो जाएगा बैस जितना हम लोग चाते हैं लेकिन उसके बाद मेंटिनेंस के लिए इस्टिल कम पड़ेगी लास्ट तक के लिए तो रा बेस ऐसे भी रहते जिनमें इस्टिल बिल्कुल भी नहीं मिलती तो इसलिए मैं रूम कर रहा हूं ताकि कंपोनेंट्स को डिस करके 1500 यह 2000 इसलिए रूम कर रहा हूं नहीं तो आप कोई वजा नहीं है रूम करने की वह क्या है कि आप लोग कॉमेंट में बोल देते हो कि भाई आपके पास में सब कुछ है फिर भी हाप रूम क्यूं कर रहे हो तो उसकी वजा यह है मैंने आपको किलि पूट नहीं थी तो इसलिए हारबर का रूम में चेक करके आ गया था फिर राज भाई ने बोला कि चलो पीजी भाई कुछ भी काम करने को नहीं है अभी तो हेलिकॉप्टर फोड़ लेते हैं तो अभी हम दोनों हेलिकॉप्टर फोड़ने के लिए आ गए राज भाई ने बोला कि फोड़ूंगा मैं आप सिर्फ अपने उपर एम बना के रखना ठीक है मतलब कि हेलिकॉप्टर जो भी फायर करें वो मेरे उपर करें और राज भाई फिर उसके बाद उसके एल्थ जल्दी कम कर देंगे यह हम दोनों का प्लान आगे आप लोग गाईस देख सकते ह नहां पे हमारा बेस बना हुआ है जो की पूरा आयरं से अपग्रेड हो चुका है ठीक है मैंने इसको पूरा अपग्रेड कर दिया है इतनी फार्मिंग अपने पास में हो गई थी आयरं की अब इसके पीछे की साइड में एक और बेस आपको दिखाई दे रहा है बिलकुल नहीं तो ये बेस भी अपने ही मानो ये एक तरह का बेस नहीं है ये मतलब कारे वारे या फिर बाइक ये सब कुछ खड़ी करने के लिए हमने एक छोटा सा घर बनाया था वैसे ये मैंने नहीं डोन ने बनाया था इस सर्वर की गाइस पता है बात क्या है खास मतलब हम लोग पहले इतने सर्वर खेले ग्लोबल है तो उसमें क्या होता था कि हमारे पास में जितने पॉइंट रहते थे जैसे कि मालो 100 200 200 300 पूरे सर्वर को खेल के इतने पॉइंट हो जाते थे फिर उसके बाद में हम लाश्ट में रेड गरते थे ना तो कोई एक बेस में जैसे की 300 किसी के पास में 80 है ऐसे है पॉइंट मतलब सब के पास में मिले जूले और हमारे पास में भी लिमिटेड ही पॉइंट है इस बार क्यूंकि हमने भी ज्यादा कुछ मतलब पॉइंट के लिए मारा मारी नहीं की है क्यूंकि हम लोग कमी ते यार आप लोग देख सकते हो तीन के बाद में जो सर्वर शुरू करूंगा ना उसके लिए मैं मतलब डिस्कोर्ड पर आके आप सभी को बोलूंगा एक बार और आप मैंसे जो जो आना चाहेगा वो वो आ जाना लेकिन इसमें भी एक बात है कि मैं बुला तो सब कोई लेता हूं और इसमें कोई बुराई भी न प्रव मैं यह बात आप लोग समझ लेना कि अगर आप मेरे साथ खेलो तो कम से कम एक दिन का चार गंटे तो कर लेना जुगाड मतलब चार गंटे आप 24 गंटे में कभी भी आओ यह मत बताने कि मैं सुबह आता हूं शाम को आता हूं रात को आता हूं यह मुझे बताने की जरूरत नहीं है आप कभी भी आओ 24 गंटे में लेकिन चार गंटे कम सकम आपको डेली के देने होंगे चार से थोड़ा कम भी चल जाएगा किसी दिन अगर काम है तो और बाकी आने के बाद में बेस में खड़े नहीं रहना है कुछ भी करना है चाहिए से फार्मिंग करो र अपनी टीम में है तो वो किया क्या वो बात रहती है तो आप लोग समझ गये होंगे अपनी टीम में खेलने का कोई रूल्स नहीं है गाईस बस थोड़ी सी मेहनत चाहिए और अब तो पहले से भी कम मेहनत में ले रहा हूँ पहले तो बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ती लेकिन अब लिमिटेड मेहनत करते है तो आप लोग आ जाना मैं बात भी करूँगो वैसे डिस्कोर्ड पर जो अपना जर्नल चेट है ना उसमें मैं मैं मेसेज डालूँगा तो आप सभी आ जाना उस दिन अब बस यह सर्वर खतम होगा उसके बाद मैं एक दिन या दो दि बागे और उसमें थोड़ा एजी हो जाता है रेडवेट करना और क्या पता बेच भी मिल जाए फिर अगर जैसे की पूरा सर्वर वाइप करके रखे तो बेच भी मिलने के चांस बढ़ जाएंगे तो गाइस सारी बात बताने में देख लो है कि हेलिकॉप्टर फूट चु बड़ी हुई एक तो एनर्जी रिफाइनिंग डिवाइस और एक जिससे कि हमें एनर्जी कट करते हैं वो दोनों चीजे इसमें ही मिलती है ठीक है हेली फोड ने पर ही वैसे हैर गाइस देखो हमें तो एनर्जी माइन की जरूरत पड़ती नहीं है अपने यहां पर डिवा पहले जब यह नहीं नहीं आई ती ना अर्जी आर्मर सब यह से बोल रहे थे वह यह बहुत बड़ी आर्मर है लेकिन अब जादब तर लोग उसके पीछे पड़े हुए नहीं है अब तो अप्लों काम में लेते हो तो बता देना मुझे कोमेंट में यार लेकिन मैं इतनी जाधा अब वो नहीं देख रहा है कि जैसे कि हम उसको किल करते हैं ना क्या बोलते यार वह तायना यार हाँ हाँ इस्पृड मोश्टर को किल करने के बाद में भी हमें एनरजी आर्मर के पार्ट मिल जाते हैं कभी-कभी यह मनलों कि आप 50 बार इस्पृड मौश्टर किल करो चलो तब ही मैं बायों पर आ चुका हूं अपने harness के साथ मैं। यहां पर क्या है कि मैं a horse इसलिए लाता हूं क्यूंकि यहां चाता है तो इसलिए क्या है कि a horse मेरे horse के पार जाते और में आराम, से इतनी तैर में room कर लेता हूं और इतोंra जों भी क्रोने ऐसे ही एक बार हारबर में भी हुआ था यार वैसे मेरे साथ में उस दिन से मैंने हारबर का में गेट वाला रूम है उसको थोड़ा मतलब संबल के करना शुरू कर दिया पेले क्या है कि मैं हारबर के बीच में से होके आता हुथा वो रूम करने के लिए अब थोड़ा सा साइड में सा आता हूँ यार वो क्या है कि अगर जोंबी के पास से निकलते तो जोंबी अपने पीछे आता है और हम लोग सीधा जाके बस चनेरेटर में वायर डालके कार्ड लगा देते हैं और सोस्ते के बच जाएंगे जोंबी अंदर नहीं आएगा रूम के लेकिन असल में अंदर आ गया था यार और उसने मुझे किल भी कर दिया तो गाइस अभी देख लो कि मैंने बायो का रूम कर लिया इसके बाद में फिर से मैं आ चुका हूं एयरपोर्ट प लेकिन वहां का रूम यार उसमें लूट ही नहीं आरी मतलब लूट आई तो ओगी कोई ना कोई बंदा है जो हार्बर का रूम लगा था करता जा रहा है जायार मेरा नेट देखो कैसा चल रहा यार गाईस एक एक चीज बैग में आ रही है यार चलो यार अब थोड़ा चला चलो राइफल बेरल मिला है और फुट बॉक्स भी फोड लेते हैं चलो भाई तो यहां से निकलते हैं वैसे पूरी लूट नहीं थी गाईस इस रूम में लेकिन फिर भी मैंने कर लिया कि वाई कंपोनेंट्स तो मिल ही जाएंगे और हेल्थ काफी कम हो गई नेट के चक लगया हूँ हाँ बस यहीं कि बीच में कोई बंदा ना आ जाए तो अब मैं सीधा जाओंगा अपने बेस पर गाईस चलो तो अभी देखो पहले मैंने सोचे कि एक बार हारबर कर रूम देख ही लेते यार बीच में तो अभी भी इसमें पूरी लूट नहीं आई है कोई न साथ में पहले भी खेला था मतलब जब हम पहले ग्लोबल सर्वर खेल रहे थे ना बहुत ज़्यादा इस्टिल कर रहे थे तब अपने साथ में लगबख 16-17 बंदे थे तब मैंने इसको लिया था और यह बंदा अच्छा खेलता है मतलब फार्मिंग अच्छी करता है और इ इससे अगर बात कर नहीं रहती है तो मैं डिस्कोर्ड पर कर लेता हूं इससे कि भाई तुम कब आये थे कब गए तो यह बता देता है लेकिन इसका खेलने का सिस्टम मुझे अच्छा लगता है ज्यादा कुछ फालतु कि वह नहीं करता है यह आराम से खेलता है खुद के और जो बात बता देते हैं बस उसी भी ध्यान देता है यार मैं सोच रहा हूं गाइस कि अपना जो में बेस है यह मतलब पूरा आयरेंस अपग्रेड हो गया बाद में इसको टाइटिनियम और इस तिल से भी अपग्रेड कर देंगे लेकिन अगर बाहर शुटिंग एरिया बन जाए तो क्या बुराई है यार मुझे थोड़ा बहुत मन में शक ऐसा आ रहा है कि यार इस बार इस सर्वर में क्या है कि सारे के सारे बंदे खेली रहे हैं मतलब वो गये नहीं क्योंकि हमने उनका बेस वेस कुछ जादा रेड किया नहीं पहले तो हम भगा देते थे ब लिखा हो आ रहा है यहां पर तो कुछ भी नहीं है फिर उसके बाद फाउंडेशन क्यों नहीं लग रहा यार देखो गाईस अगर यह फाउंडेशन पूरा लग जाए ना तो मतलब डबल वाल की एक वो आ जाएगी यार ठीक है ना तो मतलब बंदों को पहले वो तोड़न है और फिर बन भी जाएगा तो केविनेट नहीं लगेगी क्योंकि वह 25 मेटर दूर लगने लग गई लेकिन फिलाल तो यहां पर चक्करी दूसरा आ गया कि फाउंडेशन ही नहीं लग रहा बिना कुछ होते हुए वहां पर वहां पर कोई पत्तर वत्तर नहीं है फिर भी कि लफड़ा क्या है यार पहले तो आसानी से सब कुछ लग जाता था अब लाश्ट रूल्स में क्या पता क्या क्या होने लग गया पुराना जमाना ही गया यार यहां पे भी नहीं लग रही देखलो फाउंडेशन चायनीज में और कुछ लिखा आ रहा है तो समझ में और नहीं आ रहा कि यह क्या बताना चाहरा है तो चलो यार गाइस इसको हटाई देते हैं फिर उसके बाद क्या है कि यहां पर मतलब शूटिंग एरिया बन नहीं पाएगा पहली बात तो मुसीबत यह है कि फाउंडेशन नहीं लग रहा जहां पर मैं लगाना चाहरा हूं और फिर उसके बाद केबिनेट भी नहीं लगेगी इतनी पास में दूर लगेगी और दूर मैं अगर यह बनाओंगा शूटिंग एरिया तो फिर उसके बाद मेरे लिमिट आ जाएगी क्योंकि यह बेस भी मैं नहीं बनाया है ना इसलिए और बीच में पत्थर बत्थर भी 80NM का तो तो बस यार गाईस आज के लिए इतना है अगर आज के यह वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजे इस वीडियो पर 300 लाइक क्या रहा हूं मैं तो सभी भाई लोग लाइक जरूर कर देना और जितने भी हमारे भाई लोगे जिन्नों एक और न्यू गैम प्ले में तब तक के लिए बाए